नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Prakash EDUTECH में। AKTU के बचे हुए रिजल्ट्स यानी कि चैलेंज इवैल्यूएशन का result तो आ चुका है मगर अभी तक update नहीं हुआ। साथ ही अभी तक सीओपी के जितने भी रिजल्ट्स हैं वो बचे हुए हैं, मैक्सिमम रिजल्ट्स की मैं बात कर रहा हूँ। उसके अलावा फ्री टैबलेट स्मार्टफोन को लेकर क्या update है, एग्जाम को लेकर क्या सूचना है, सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। वीडियो सभी छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट होगा। पाँच टॉपिक कवर करूंगा, बहुत ही कम समय में सारी बातें फटाफट से बताऊंगा। इसलिए अगर आप चैनल पर नए हो या पहली बार वीडियोस को देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट करें, जिससे कि आने वाले समय में कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। तो फिर देरी किस बात की, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको सारी जानकारी। तो सबसे पहले एक सब्सक्राइबर है, इंस्टाग्राम पे मैसेज किया है, एक स्टूडेंट है AKTU का, और उसके हिसाब से कि वेडनेसडे या थर्सडे तक result update हो जाएगा। वन व्यू पर भी एग्ज़ाम कंट्रोलर से उस बच्चे की बात हुई है। तो मैंने आपको पहले भी बता रखा था कि result जिस दिन आया है आठ दिनों के अंदर आपका वन व्यू पर result update हो जाएगा। समथिंग बुधवार बृहस्पतिवार को आपका result डिक्लेयर किया गया और result आप लोगों का बहुत जल्द update कर दिया जाएगा। ये मान के चलो कि अगले छः दिनों के अंदर आपका result AKTU one view पर update कर दिया जाएगा चैलेंज इवेलुएशन की result की अगर हम बात करते हैं उस केस में। इसके अलावा छात्रों के काफ़ी ज़्यादा अलग-अलग सवाल आ रहे हैं, उन सवालों पे भी बात करूंगा। तो चलिए बढ़ते हैं उन सवालों की तरफ और सारी चीज़ों को बता। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि AKTU के बचे हुए जो सीओपी के रिजल्ट्स हैं, यानी कि कैरी ओवर विषयों की जो परीक्षाएं हुई हैं, उनका परिणाम कब तक जारी होगा। तो उसके रिगार्डिंग एक बड़ी खबर मैं आपके साथ शेयर कर दूं कि उन छात्रों का result 20 फरवरी के बाद या फिर उसी के इर्द गिर्द result जारी किया जाएगा AKTU की तरफ से। ये बड़ी इन्फॉर्मेशन मैं शेयर कर रहा हूं AKTU COP results के बारे में। इस चीज़ को आप अपने जहन में सेट कर लो, क्योंकि रेगुलर बेसिस पे मैं सिर्फ अभी यूपी स्कॉलरशिप का वीडियो अपलोड कर रहा हूं, ना कि AKTU का। AKTU का हफ्ते में एक दिन अपलोड करता हूं, सारी जानकारी बताता हूं। जो भी छात्रों का सवाल होता है, आइदर वो इंस्टाग्राम से या फिर यूट्यूब के कमेंट सेक्शन से, मैं पढ़ता हूं, रिप्लाई करता हूं और फिर वीडियो बना के सारी चीज़ों को बता देता हूं। दूसरी बात कि भाई सीओपी की बात हो गई, चैलेंज इवैल्यूएशन की बात हो गई, फ्री टैबलेट स्मार्टफोन मिलेगा भी या नहीं, और मिलेगा तो कब मिलेगा। तो सबसे पहली बात जानो कि फ्री टैबलेट स्मार्टफोन का जो लाभ है वो आपको अभी न के बराबर चांसेस हैं। जो अभी जस्ट फाइनल ईयर में गए हैं, मतलब आठवां सेम होगा उनका, वो सोच रहे हैं कि फ्री टैबलेट स्मार्टफोन हमको क्यों नहीं मिला। लेकिन एक जानकारी मैं आपके साथ शेयर कर दूं कि अभी जो बच्चे पास आउट हो चुके हैं, फाइनल ईयर के स्टूडेंट जो पास आउट हो चुके हैं, उनको भी फ्री टैबलेट स्मार्टफोन का लाभ नहीं मिला है। तो सबसे पहली प्राथमिकता होगी सरकार की, प्रशासन की, कि उन छात्रों को फ्री टैबलेट स्मार्टफोन मिले जो योग्य हैं और उनको किसी कारणवश नहीं मिल पाया है, तो पहले उनको दिया जाएगा, then after जो फाइनल ईयर में इंटर किए हैं उनको दिया जाएगा। कुछ इस क्रम में दिया जाएगा, जिसके चलते आप लोगों का नंबर अभी लेट से आएगा, थोड़ा डिले होगा, समझ गए।
दूसरी बात कि एग्ज़ाम को लेकर क्या अपडेट है, एग्ज़ाम का डेट पोस्टपोन्ड होगा या हूबहू उसी डेट पर होगा। तो एग्ज़ाम से जुड़ी जानकारी अगर आपको चाहिए तो आपको अपने सिंपली ERP पे जाना है, एडमिट कार्ड पे चेक कर लेना है। एडमिट कार्ड रिलीज़ हो जाता है टाइम से मेरे भाई, और एडमिट कार्ड जब रिलीज़ हो जाता है तो आपको अपना देख लेना है कि एग्ज़ाम कब है, कैसे है, बाकी का डेट कोई चेंजेस नहीं होंगे। छात्र कह रहे हैं कि सर अभी फाइनल कंफर्म डेट शीट नहीं आई ये वो, तो इसको इसके रिगार्डिंग बहुत परेशान ना हो। telegram channel है हमारा, उसको ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा। जितने बच्चे वीडियो को देख रहे हो सबसे पहले वीडियो को लाइक करो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो और telegram channel को ज़रूर से ज्वाइन करो। उसका सबसे बड़ा बेनिफिट है कि आपको कोई भी सर्कुलर, कोई भी पीडीएफ, कोई भी आर्टिकल होता है मैं ज़रूर शेयर करता हूँ वहाँ पे। तो समझ गए, यही अलग-अलग सवाल थे छात्रों के, बहुत ही कम समय में मैंने सारी जानकारी दे दी। अब आपका बारी है कि वीडियो को आप चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, धन्यवाद। अब शेयर कर दो, वीडियो शेयर करना है आपको व्हाट्सएप ग्रुप में, कॉलेज के फ्रेंड सर्कल में, या फिर आप अपने करीबी खास जो भी हैं आपका बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड, समझ रहे हो, उनके पास शेयर करो। काम का इन्फॉर्मेशन है AKTU के हर बच्चे तक इस वीडियो को पहुंचानी आपकी जिम्मेदारी है। चलो ये जिम्मेदारी मैं आपको सौंपता हूं और तब तक के लिए राम राम, जय हिंद।